हेलो, क्या सबको आवाज आ रही है बेटा जी मेरी? Hello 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 hello, कैसे हैं बेटा जी आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की क्लास में जो आप देख पा रहे होंगे पार्ट नंबर वन, जिसमें हम इंट्रोडक्शन यानी Limits के बारे में जानेंगे। पहले Limits क्या होती है, Limits का कैसे यूज है, Limits को किस तरीके से हम कितने वे में करने वाले हैं। उसके बाद उस Limits के अंदर बहुत सारी ऐसी छोटी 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 बातें होंगी जिसमें हो सकता है ये वाली क्लास और इससे अगली क्लास सिर्फ इलेवेंथ क्लास की Limits की कवरेज करने में ही लग जाए, क्योंकि अगर आपका बेसिक स्ट्रांग होगा तभी जाकर के आप ट्वेल्थ क्लास की Continuity वाले कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। मेरी बात समझ रहे हैं जी बेटा जी? मैं बाय डिफॉल्ट एनसीईआरटी, सीबीएसई के पॉइंट ऑफ से और आईएससी के पॉइंट ऑफ से ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट्स कवर करता हूँ, ठीक है। सत श्री अकाल शुभम भैया, राम राम जी, राम राम। कैसे हैं आप सभी? जल्दी से प्लीज रिप्लाई कर दीजिए। क्या आप सबको मेरी आवाज़ बहुत अच्छे से आ रही है? क्या आप सबको मेरी आवाज़ बहुत अच्छे से आ रही है? अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज़ बता दीजिएगा। Yes, limits is not equal to but near to. Hello sir, good evening. Good evening Twinkle बेटा। यस सर, आप कॉन्सेप्ट पे पहले ध्यान देते हो, that's why we like your the most. Thank you बेटा जी। Good evening sir, good evening, good evening sir. मैंने आज ही ज्वाइन किया है आपको क्योंकि मेरा यूटी चल रहे थे। ओके सुशांत बेटा, चलिए कैसे हैं आप सब बेटा? एक बार रिप्लाई कर दीजिए, उसके बाद मैं पढ़ाना शुरू कर दूंगा। क्या बेटा जी आप सब तैयार हैं? बोलो हाँ, जल्दी प्लीज रिप्लाई करिए फटाफट फटाफट फटाफट। नो प्रॉब्लम सर, अगर इलेवेंथ में डेरिवेटिव नहीं किया हो तो हम कर, क्या करें? मैं इतने अच्छे से बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर करूंगा आपके जीरो से कि आपको इलेवेंथ की डेरिवेटिव नहीं भी कर रखा होगा तो भी आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से स्ट्रांग हो जाएगा। ओहो, शुभम भैया ने कहा मेरी तरह फिट एंड फाइन, यानी कि मैं तो बहुत अच्छा हूँ। और सिंपल लाइन बोलूं, बेहतरीन, गजब, धांसू, बिंदास, सापचिक, मस्त बोले तो झकास, एकदम सुपर कूल, बहुत मजेदार, बहुत शानदार। शॉर्ट में बोले तो बहुत अच्छा हूँ मैं तो। चलिए Limits, अगर मैं आप सभी से एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूं लिमिट क्या है, तो कोई भी बताना चाहेगा Limits क्या है? जल्दी जल्दी बोलो, लिमिट, Limits, लिमिट, अपनी लिमिट में रही हो तो लिमिट क्या है? जल्दी।
जल्दी बताओ Limits क्या है? कोई भी जना आंसर दीजिए, लिमिट क्या होती है? जैसे कि अपनी लिमिट में रह के बात कर, लिमिट, ओहो हो सर वो वाली लिमिट कह रहे हो क्या? हाँ फिर तो हम जानते हैं। जल्दी जल्दी बोलो जो जो आपके दिमाग में आ रहा हो, लिमिट, जल्दी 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 चलिए। एक बच्चे ने बोला बाउंडेशन, नियर, जल्दी प्लीज, जल्दी प्लीज रिप्लाई करते चाहिए। रेस्ट्रिक्टेड एरिया, अरे वाह रेस्ट्रिक्टेड एरिया, ओके जल्दी जल्दी बोलते जाओ। सीमा रेखा, <laughs> दो लड़कियों के नाम लग रहे हैं, सीमा रेखा, यस जल्दी। कुशल वर्मा प्लीज पढ़ने में ध्यान दें। औकात, यस औकात, कि अपनी औकात में रह के बात कर, होता है ना औकात, यानी दायरे में रह के बात कर, दायरा, दायरा समझते हो ना, दायरे में रह के बात कर, अपनी लिमिट क्रॉस मत कर, दायरा। तो वही सारी चीजें क्या कहलाती हैं, Limits कहलाती हैं, समझ गए। पर अब सिचुएशन ये आती है Limits न्यूमेरिकल फॉर्मेशन में कैसे, है ना, वैल्यू टेंड्स टू, तो यानी कि वही छोटी-छोटी बातें आज हम सीखेंगे। तो सभी बड़े भाई और सभी बड़ी-बड़ी बहनें ध्यान दें कि लिमिट से मतलब क्या है, दायरा यानी कि आसपास। जैसे कि अगर बात करी जाए, मैं ये सारे वर्ड्स हटा देता हूँ, Limits से मत-, यहाँ पे आने की बात क्या है, लिमिट जब भी बात करी जाती है तो एक शब्द यूज होता है इसमें टेंड्स टू। इस पूरे सिंबल को जो मैं मार्क कर रहा हूं इसको हम बोलते हैं टेंड्स टू। क्या बोलते हैं बेटा जी? टेंड्स टू। क्या बोलते हैं? टेंड्स टू, यानी आसपास। जब कोई वैल्यू, अगर मैंने बोला जैसे x tends to a, please मेरी बातों पे ध्यान देना, मैंने क्या बोला, suppose x tends to a, इसे कैसे बोलेंगे? इसे बोलेंगे x tends to, जब हम पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, x tends to a, यानी इसका मतलब क्या है, x की वैल्यू a के आसपास, x की वैल्यू a के आसपास। अब सर ये ऐसे कैसे बताना चाह रहे हो, चलो बताता हूँ। लिमिट यानी दायरा। अगर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जब कोई वैल्यू हमारे लिए एग्जिस्ट नहीं कर रही होती फंक्शन के केस में या कुछ Limits के केस में, तो हम क्या करते हैं, उसके आसपास के दायरे की वजह से हम वैल्यूज निकाल सकते हैं। बताता हूं कैसे। जैसे कि सबसे पहले बात आती है, यहाँ पे मेंशन किया हुआ है मैंने कि limit x tends to a, क्या कि function fx is said to be tend to a limit L when x tends to a if difference between fx I can made as small as we please By making x sufficiently near to a. जैसे एग्जाम्पल से लेते हैं, सभी ध्यान देना, मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूं, अगर दिमाग हो तो आंसर देना वरना मत देना। क्या आप सब तैयार है? बोलो हाँ। बहुत छोटी छोटी बारीकियां हैं, ये वो बारीकियां हैं शायद ही कोई जना किसी को बताता है, इसलिए हर छोटी से छोटी बात को ध्यान से सुनते चलना प्लीज, ठीक है। तो अगर मैं आप सभी से कहता हूं एक वैल्यू है एक्स स्क्वायर माइनस के फाइव एक्स प्लस के फोर, मैं आपसे कुछ वैल्यूज बोलूंगा, आप आराम आराम से आंसर करना। अगर मैं आपसे कहता हूं एफ वन की वैल्यू बताओ तो आप इजीली बता सकते हो, जल्दी बोलो। यस, अगर मैं आपसे कहूं कि एफ वन की वैल्यू बताओ तो आप बता सकते हो एफ वन की वैल्यू क्या आएगी, जल्दी बोलो। फंक्शन में वन, जहां जहां एक्स दिखेगा वहां वहां क्या रखोगे, वन रखोगे। आप सबकी जानकारी के लिए बता दूं, Limits जो कॉन्सेप्ट आज हम कर रहे हैं ये अप्लाइड मैथमेटिक्स के अंदर भी है, इसलिए अप्लाइड मैथमेटिक्स वाले जितने भी बच्चे हैं उन सबको बुला लो आज, उनसे कह दो उनकी, उनके मजे आ गए आज Limits कॉन्सेप्ट से मजे हम अप्लाइड मैथमेटिक्स के अंदर भी है जो, ठीक है। चलिए तो जीरो, बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे शिशांत, नाजरान, अंकुश, खुशी, शुभम, अभिजीत, मंजू, प्रियांशु। ओ भाई प्रियांशु ने गलत दे दिया answer. Sunita, okay, Jitin, Shubham Gupta, very good Sunita, Srishti Gupta बहुत बढ़िया, ट्विंकल, ट्विंकल ने भी गलत दे दिया आंसर। ओ बेटे बताओ ये हाल है आजकल के बच्चों का। टू, जहां जहां एक्स दिखेगा वहां वहां अब आप टू रखो, तो जल्दी से बताओ एफ टू की वैल्यू क्या आएगी, मैं रख के बताता हूँ इसको। वन का square one plus four, answer आया one minus five plus four यानी जीरो। ऐसी एफ टू की वैल्यू बताओ क्या होगी, एफ टू की वैल्यू क्या होगी, एफ टू की वैल्यू बताओ। देखते हैं कितने जनों का आंसर अब सही आता है। कुशल जल्दी से आंसर दो भाई, बेटा कुशल जल्दी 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 जल्दी। अंकुश भैया happiness around us, happiness around us. Three minus two minus ten. अबे यार क्वेश्चन एक होता है, आंसर अनेक दे देते हो तुम। माइनस टू की वोटिंग ज्यादा हो रही है पर थ्री की भी वोटिंग ज्यादा हो रही है, पता नहीं क्या कहना चाह रहे हो, देखते हैं। टू का square minus five into two plus के फोर, दो दूनी चार माइनस के दस प्लस के चार, आंसर आया माइनस के टू, माइनस टू यानी सही है। पल्लवी दीदी आप गलत हो, आया समझ? बोलो हाँ आया आया आया। पर सर ये तो फंक्शन हो गया, पर अगर मैं आप सभी से एक छोटी सी बात बोलूं, दिमाग हो तो आंसर देना वरना मत देना, ठीक है। अगर मैं आपसे एक कहूं one point nine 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 की वैल्यू बताओ सेम फंक्शन में, सर मजाक कर रहे हो क्या, चलो छोड़ो नहीं बता पा रहे तो। अगर मैं आपसे कहता हूं two point zero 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 one की वैल्यू बताना, सर इसका तो स्क्वायर ही भारी पड़ रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन में Limits ने कहा मैं हूं ना, मैं कराऊंगी सॉल्व। Limits कहती है अगर कोई वैल्यू, अगर कोई वैल्यू x tends to जैसे टू है तो इसका मतलब टू के आसपास होता है। टू के आसपास से मतलब अगर x की वैल्यू टू से नीचे भी हो सकती है, x की वैल्यू टू से बड़ी भी हो सकती है। इन चीजों को यूज करने के लिए जब फंक्शन में ऐसे क्वेश्चंस को हम सॉल्व नहीं कर पाते हैं तो लिमिट से कहती है कि मैं सॉल्व कराऊंगी, यानी उस पॉइंट के अगर नियरेस्ट वैल्यू भी अगर कोई होगी बहुत माइनर कम या बहुत माइनर ज्यादा, तो Limits उन क्वेश्चनों को, उन फंक्शन को माइनर सा चेंज होने पर भी सॉल्व करा देगी। बात समझ आया? बोलो हाँ। पॉसिबल तो है बेटा जी, पर सिचुएशन ये है कि इसको सॉल्व कराने के लिए ही Limits का यूज होगा। बात समझ आ रही है? बोलो हाँ। जैसे कि क्वेश्चन से समझते हैं, जैसे आपको अब स्क्रीन पे कुछ चीजें दिख रही होंगी जिसे मैं रेड मार्क करूंगा, working rule x tends to a से लेस देन, इसको क्या बोलेंगे? लेफ्ट हैंड लिमिट। क्या बोलेंगे बेटा जी? Left hand limit. Left hand limit यानी एल एच एल। जब हम क्वेश्चन में करेंगे तो Continuity के कॉन्सेप्ट में सबसे मेन रोल अदा करेगा ये जो मैं सिखा रहा हूं। हालांकि कुछ बंदे ना रटाफिकेशन पे ज्यादा बिलीव रखते हैं, मैं उनको पढ़ाने नहीं आया, मैं उन पर्सन्स को पढ़ाने आया हूं जो कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करने में बिलीव रखते हैं। तो मेरी बात प्लीज ध्यान से समझना, एल एच एल यानी जिस पॉइंट पे आप चेक कर रहे हो उससे लेस देन, यानी एक्स की वैल्यू ए से छोटी। इसका मतलब क्या होता है? एक्स की वैल्यू ए से छोटी, इसमें जो भी फंक्शन देगा। तो आपको मैंने अभी बताया, जैसे अगर क्वेश्चन में जब हम वैल्यू रखते हैं तो उसका मतलब होता है ए टेंड्स टू का मतलब आसपास। तो अगर मैंने बोला h tends to zero यानी x की वैल्यू क्या है? जीरो के आसपास। तो जहां जहां x होगा वहां वहां आप a minus H करोगे। क्या बोला मैंने? जहां जहां x होगा वहां पे आप क्या करोगे? A minus H करोगे। ये बात क्लियर है? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ। अब वेट, अब सिचुएशन ये आती है कैसे करेंगे सर, ये छोटी छोटी बातें तो हमें आती ही नहीं। मैं सिखाऊंगा आप सबको, प्लीज ध्यान से समझिएगा छोटी छोटी बातें। सुनो, जैसे कि पहले लिमिट समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि लिमिट के क्वेश्चन सॉल्व कैसे करते हैं। क्या आप सब तैयार हैं? बोलो हाँ, जल्दी से बोलो हाँ। पहला क्वेश्चन लिमिट, अगर मान लो x tends to two, five x plus three है, तो एक्चुअल में लिमिट x tends to का टू का मतलब टू नहीं होता, टू का मतलब होता है टू के आसपास। हो सकता है x की वैल्यू टू हो, हो सकता है x की वैल्यू one point nine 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 हो, और हो सकता है x की वैल्यू two point zero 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 one हो। पर क्वेश्चन करने का तरीका बिल्कुल डिक्टो वैसे ही होगा जैसा आप देखते आए हो। जहां जहां x दिखेगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां x दिखेगा वहाँ वहाँ आप क्या रखोगे? टू रखोगे। और टू रखते ही जब रखो तो ब्रैकेट लगा लगा के रखना, जब भी रखो तो ब्रैकेट लगा लगा के रखना, ठीक है। उससे आंसर बिल्कुल सही आता है। तो आंसर आया थर्टीन। सर ये तो ऐसे ही हो गया जैसे फंक्शन करा है। बेटे अभी सब्र करो, लिमिट का असली रोल तो अभी आएगा। क्या आप सब तैयार है? बोलो हाँ। लिमिट x tends to मान लो थ्री है, five x square minus seven x plus के टू। वेट, इस बार आप करके बताओ जल्दी से क्या आंसर आएगा, जल्दी से बताओ। Very good, very good Sunita, Archit, Jatin, Keshav, बहुत बढ़िया, पल्लवी, ट्विंकल, बहुत बढ़िया, सभी बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो बेटे। आज तो हाफ सेंचुरी हुई पड़ी है, क्या बात है। सारे दोस्तों को पकड़ के ले आए क्या अपने? Thank you कुशल बेटा। पर मेरे को एक चीज बताओ जल्दी से, एक्स की वैल्यू जहां जहां एक्स दिखेगा वहां वहां थ्री तो रखो भाई, जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो। आया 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 आया। तो जहां जहां एक्स दिखेगा वहां वहां हम थ्री रखेंगे। सेवन इंटू थ्री प्लस के टू, तो थ्री रखने पे नाइन माइनस सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस के टू, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव माइनस के ट्वेंटी वन प्लस के टू, आंसर क्या आया? फोर्टी सेवन माइनस ट्वेंटी वन। तो मेरे अकॉर्डिंग तो आंसर ट्वेंटी फाइव आया है, आपके अकॉर्डिंग क्या आया है? ट्वेंटी सिक्स। अच्छा मेरे अकॉर्डिंग भी ट्वेंटी सिक्स आया है। आया आया आया, जल्दी बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो, आया। यस प्रियांशु आया आया आया। पर वेट, तीसरा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार होगा। उसने कहा कि limit x tends to two से लेस देन और फाइव एक्स प्लस के सेवन है। अरे सर यू माइनस आ जावे तो दिमाग की दही बन जा, ऐसा ही है ना? मैं सिखाऊंगा जब भी आपको किसी भी जगह पे x tends to to के ऊपर माइनस, किसी भी कांस्टेंट के ऊपर माइनस लगा हुआ दिखे, तो पहले तो कॉन्सेप्ट सीखो जरा। अब सुनो, अब आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ आएगा, उसके बाद करना। देखो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में a tends to दिखे, a के ऊपर minus, x tends to a से लेस देन, और कोई भी फंक्शन दिखे, तो x tends to का मतलब होता है आसपास। ये बात क्लियर है? बोलो हाँ। तो हर क्वेश्चन में ऑलमोस्ट आपको क्या करना है, h tends to zero. पहले तो आप h का मतलब बताओगे जी, जीरो के आसपास कम होगी वैल्यू। भाई अगर मेरे को पता है कि टू से कम करना है तो बहुत माइनर वैल्यू ही तो कम करूंगा, यानी जीरो के आसपास ही तो कम करूंगा। तो यानी कि जहां जहां x होगा वहां पे आप a माइनस एच लिखोगे, यानी अगर थ्री माइनस होगा तो थ्री माइनस एच लिखोगे, फाइव माइनस होगा तो फाइव माइनस एच लिखोगे, एट माइनस होगा तो एट माइनस एच लिखोगे। तो यानी कि इस क्वेश्चन में जिसे मैं करने जा रहा हूं, इसमें लिमिट अगर मैं h tends to zero करता हूं, पहले तो जीरो के आसपास, तो यानी जहां जहां x होगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां x होगा वहां पे टू डायरेक्ट नहीं रखेंगे, टू माइनस करके लिखेंगे। क्या करेंगे, टू में से माइनस करके लिखेंगे h की वैल्यू, और h का मतलब क्या है, जीरो के आसपास। तो जल्दी से बोलो, जहां जहां x होगा वहां वहां क्या लिखोगे, टू माइनस एच। मेरे साथ साथ बोलो, जहां जहां x होगा वहां वहां क्या लिखोगे? Two minus h, two minus h. पर सर इसका फर्क कहां पड़ता है? पता चल जाएगी आपको कहां फर्क पड़ता है। पहले टू माइनस एच करा, फिर जहां जहां एच होगा वहां पे क्या लिखोगे? जीरो। जहां जहां एच होगा वहां पे जीरो, और टेन प्लस सेवन आंसर तो सेम आया है। पर बेटा जी अभी सेम आया है, पर अभी और क्वेश्चनों में ये बहुत बड़ा रोल निभाएगा, समझ गए? इसी तरीके से अगर आपको आर एच एल यानी जिसे हम बोलते हैं राइट हैंड लिमिट, क्या बोलते हैं? राइट हैंड लिमिट, डन। तो राइट हैंड लिमिट का मतलब होता है जिस पॉइंट पे आप चेक कर रहे हो उससे अबव, यानी x की वैल्यू a से बड़ी। तो मैं यहाँ पे आर एच एल की हेडिंग डाल के प्रॉपर वे में बताता हूँ, यानी x की वैल्यू उस पॉइंट से बड़ी, यानी x की वैल्यू a से बड़ी होनी चाहिए। तो limit x tends to a से बड़ी, तो जहां जहां x होगा वहां पे पहले तो सबसे पहले पहले तो x tends to a less than को और a plus को हटा के h tends to zero कर दो। लिमिट h tends to zero लिखा। अब जहां जहां x होगा वहां पे क्या करना बनता है? जहां जहां पे x होगा वहां पे क्या करना बनता है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। A plus H, और फिर लिमिट अप्लाई कर ही देंगे। यानी सर इस पे एक क्वेश्चन हो जाए बेहतरीन सा, सही बात है। चलो वेट, तो बेटर होगा कि मैं एक और क्वेश्चन करता हूं, आप अपने हो इसलिए करके दिखा रहा हूं, घमंड तो नहीं करोगे ना अगर ज्यादा समझ आ जाएगा तो। ओके आर्या बेटा welcome, सभी ध्यान दीजिएगा। क्या लिमिट x tends to five से अबव सेवन एक्स प्लस थ्री, पहले आपको लिमिट अप्लाई करना आना चाहिए, उसके बाद तो क्वेश्चन हम कर ही लेंगे। तो वेट, जब भी, अब इसका मतलब पता है क्या है फाइव प्लस का मतलब, यानी x की वैल्यू जो रही होगी वो five point zero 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 one something रही होगी, मतलब फाइव से बहुत माइनर वैल्यू पर। यानी मैं इसको ये भी तो कह सकता हूँ फाइव में point zero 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 one add हुई होगी, यानी फाइव प्लस एच, एच का मतलब मैंने यहाँ पे बता दूँ जीरो के आसपास। सर ये क्या लिख रहे हो, बताता हूँ। इससे मतलब मेरा ये है कि क्वेश्चन में जहां पे आप जब भी क्वेश्चन करोगे तो आपको हर क्वेश्चन में सबसे पहले limit h tends to zero लिखना है। ये बात क्लियर है? यानी कि जहां जहां x होगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां x होगा वहां वहां आप क्या लिखोगे, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। फाइव प्लस एच। अरे वाह अजय शाबाश, बहुत अच्छे। गुड इवनिंग नंदिनी दीदी। अब wait, limit h tends to zero यानी जहां जहां h होगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां h होगा वहां वहां क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। तो आंसर आया thirty five plus three, answer आया थर्टी एट, यानी वेरी गुड गौरव, सुनीता, संचिता, वेरी गुड, प्लीज जल्दी जल्दी आंसर करिए। गौरव बट्टू, जितिन, शाबाश बेटा जी, बहुत अच्छे। अब मेरी बातों को प्लीज अपनी आंखों के सामने टिकाए रखना, प्लीज प्लीज प्लीज, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, प्लीज ध्यान से देखो ना। क्या मैं अब आपको दो क्वेश्चन दूं तो आप एक बार करोगे? बोलो ना, क्या आप करोगे? एक्स स्क्वायर माइनस के फाइव एक्स प्लस के फोर को करना है आपको। फिर एक क्वेश्चन और है, देखो प्रेजेंटेशन के साथ करना, फिर वही वाली बात है, वरना आप Continuity के क्वेश्चन को बिगाड़ बैठोगे। और आज पहली क्लास है, अगर यहाँ से गलती करी ना फिर भाई साहब वही वाली बात है, आप कितने ही अच्छा पढ़ा लो तब भी आप वहीं के वहीं, मतलब क्या बोलूँ, मतलब समझ रहे हो ना कि बिगड़ जाता है ना कॉन्सेप्ट, वहां से फिर संभालने पे नहीं आता। तो कोशिश करा करो कि जब भी छोटी-छोटी बातें आपको समझ आ रही है तो उसके नोट्स बनाओ। मैंने आपको दो क्वेश्चंस दिए हैं फटाफट, एक तो पहले वाले का आंसर बताओ, फिर दूसरे वाले का आंसर बताओ, जल्दी से पहले वाले का आंसर बताओ फिर दूसरे वाले का आंसर बताओ, और प्रेजेंटेशन के साथ करना। अगर प्रेजेंटेशन जिसको समझ नहीं आई है जस्ट अभी मैं दोबारा से कराऊंगा। प्रेरणा बेटा, मैं आज की क्लास में 11th क्लास का पूरा बेसिक बता रहा हूँ, 11th क्लास की सारी छोटी-छोटी बातें बता रहा हूँ। Limits एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, उसी के ब्याह पे Continuity समझ आती है। अगर Limits का थोड़ा बहुत भी बिगड़ गया तो Continuity समझ नहीं आती, इसी वजह से मुझे छोटी-छोटी बातें बतानी पड़ रही हैं। जल्दी से पहले का आंसर क्या है जल्दी से बताओ। यस, यानी कि जिसको कॉन्सेप्ट समझ आ गया है वो फटाफट मेरे साथ साथ देखना मैं क्या कर रहा हूँ। सब, देखो कुछ बच्चों की आदत होती है बीच में इज इक्वल टू लगाने की, इज इक्वल टू नहीं आता। पहली चीज limit h tends to zero, क्या करेंगे, डायरेक्ट तो लिमिट रख ही नहीं सकते जब भी माइनस या प्लस होता है, तो जहां जहां x होगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां x होगा वहां वहां क्या लिखोगे, जल्दी बोलो, टू माइनस एच। और जब रखो तो ब्रैकेट लगा लगा के रखिएगा, जब भी रखो तो ब्रैकेट लगा लगा के रखिएगा। आया आया आया, जल्दी बोलो हाँ आया आया समझ, जल्दी बोलो ना हाँ आया। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? अब वेट, अब वेट, डायरेक्ट जहां जहां एच दिखा है वहां ठोक दो जीरो, ठीक है। स्क्वायर फाइव टू प्लस फोर, दो दुनी चार दुनी दस प्लस चार, ओ बेटे की जान, इसका भी आंसर माइनस टू आया है। आया आया आया, very good very good Manju, very good Kushal, very good Abhijeet, Shubham, Tushar. बेटे आज तो सारे पढ़ने में इंटरेस्ट लिए जा रहे हो, क्या बात है, हैं? आज तो साठ क्रॉस हो गया, क्या हो गया आज, मुझे लगे सेंचुरी करते दिखो।
सही बात है, thank you thank you. बस इसी तरीके से अपना प्रेम बरसाते रहो और कॉन्सेप्ट समझते रहो। यानी कि अब दोबारा से प्रेजेंटेशन पे फोकस कीजिएगा। जहां जहां एक्स होगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां एक्स होगा वहां वहां क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, थ्री प्लस एच। ये बात क्लियर है? बोलो हाँ। आया आया आया। अब बेटे की जान, प्रियांशु कह रहा समझ आ रहा सर, मजा आ रहा मजा। सही बात है, बोलो हाँ। Three plus zero plus eight आया आया आया। सेवन थ्री जा twenty one plus eight, answer twenty nine. ओ बेटे आया आया आया, शाबाश, ये समझ आ गया जी। ओके, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, समझ आ गया, बहुत बढ़िया। अजय कह रहा है सारे मैं ही लाया हूं अपनी क्लास के बच्चे, ऐसा है क्या? <laughs> चलिए यहां तक क्लियर है? बोलो हाँ, जल्दी बोलो जल्दी बोलो हाँ। आया आया आया, प्लीज जल्दी से बोलो। तो अब वेट, अब यहां तक कि अब मैं बात करता हूं पहले इन क्वेश्चनों को कराने से पहले जल्दी से क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले आता है। क्वेश्चन नंबर वन जल्दी से, इसमें डायरेक्ट रखेंगे या सॉल्यूशन करेंगे, जल्दी बोलो। क्वेश्चन नंबर वन जल्दी से आंसर करो। सुशांत कह रहा है सर मजा बांध दिया मजा। ओ thank you बेटा, बेटा कोशिश पूरी रहेगी, डिपेंड ऑन सिचुएशन। जल्दी से जहां जहां एक्स दिखेगा वहां पे डायरेक्ट वन ठोकोगे या कैलकुलेट करके ठोकोगे, जल्दी बताओ। आंसर फाइव, ओ बेटे सही है। सुनो ऐसे में ना करते हैं एच टेंड्स टू जीरो, क्योंकि जब one minus one plus one minus नहीं होता तो डायरेक्ट ठोकते हैं। क्लियर है? बस इसकी एक शर्त होती है, वो शर्त अभी बताता हूँ क्या होती है। डन, फाइव आंसर आया समझ? बोलो हाँ। बहुत अच्छे भाई साहब, लाइन लगा दी तुमने तो आंसर होगी। ओ बेटे शाबाश शाबाश शाबाश, अब आया मच्छा, अब करके दिखाओ तो जाने। क्वेश्चन नंबर टू, इसका आंसर करो तो जाने, अब आएगा मजा। अब आया है समझ जीरो माइनस एच का क्या फॉर्मूला होता है। अब ठोको ना जीरो, जीरो बाई जीरो गड़बड़ कर जाएगा। देखो जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या आ रहा है। नंदिनी, साहिल, जितिन, ट्विंकल, सुशांत, शुभम, बादशाह, साहिल, सुनीता, प्रियांशु, प्रेरणा, आर्यन, अयान, Rakesh, Keshav, please please please. Deepak भैया कह रहे हैं थ्री, तुषार भी कह रहे हैं थ्री, राकेश भी कह रहे हैं थ्री। ओके चलिए अब प्रेजेंटेशन भी तो सीखना जरूरी है ना बेटा, वरना सर क्या, सर मॉडुलस देखते थोड़ी सांसें फूल जाती हैं। मैं बताऊंगा आपको कैसे करेंगे। देखो ऐसे क्वेश्चनों में सबसे पहले करते हैं limit h tends to zero. क्या करते हैं?
यही तो मेरे जैसा आंसर का साइन है। यस, जहां जहां x दिखेगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां x दिखेगा वहां वहां क्या लिखोगे, जीरो माइनस एच। और जब रखो तो ब्रैकेट लगा लगा के रखिएगा, ठीक है, बोलो हाँ। और ये जीरो माइनस एच आया आया आया, प्लीज प्रेजेंटेशन पे भी फोकस कीजिएगा, ठीक है। उन मात्र एक परसेंट क्वेश्चनों की तरफ हम बढ़ रहे हैं जिसकी वजह से ये माइनस प्लस लगाया जाता है, समझ रहे हो। और मॉडुलस नेगेटिव को क्या करता है, जल्दी बोलो, मॉडुलस नेगेटिव को क्या करता है? मैं समझाने के लिए ये वाला स्टेप फिर से लिख रहा हूं, देखो जरा। माइनस को तो ये तो प्लस का एच स्क्वायर हो ही जाएगा, अभी मैंने कोई लिमिट ही नहीं लगाई, मुझे तो बस ये बताओ मॉडुलस काम क्या करता है, नेगेटिव को पॉजिटिव करता है, ये बात सबको पता है, बोलो हाँ। तो यानी ये एच हो जाएगा माइनस एच हो जाएगा, जब तक एच की वैल्यू नहीं रखते जब तक जीरो बाई जीरो बन रहा है, और जीरो बाई जीरो कभी भी बना हुआ दिख जाएगा तो समझ जाना क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है, और उस लोचे को खत्म करने के लिए प्रॉपर्टीज का यूज होगा जो हम आने वाली क्लासेस में बढ़िया वाली देखने वाले हैं। जीरो प्लस थ्री तो minus one plus three, answer आया टू। बेटा जी मेरा आंसर तो टू आया है, जिनका आंसर थ्री आया उनका गलत हो गया। ओ सॉरी, हाँ सही तो है, थ्री टू आएगा आंसर, टू आएगा, टू आएगा, टू आएगा, जल्दी जल्दी बोलो टू आया है, मेरा तो आंसर टू आया है। यस उद्यान, अबे यार उद्यान मैं तो चाहता हूं कि मीम्स बन जाए, मीम बन गई तो फेमस हो जाएगा यार, ये तो और खुशी की बात है। जल्दी जल्दी जल्दी, मैं तो कुछ चाहता हूं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। ये वाला कॉन्सेप्ट किसको समझ नहीं आया, जल्दी से रिप्लाई कीजिए। ये वाला क्वेश्चन किसको समझ नहीं आया है? कोई बात नहीं बेटा, अभी तो प्रैक्टिस चल रही है, अभी तो धीरे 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 आएगा समझ। आया? चलिए नेक्स्ट, आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं। बेटा जी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन होगा, अगर L H L R H L कुछ नहीं देता तो आपको ज्यादा दिमाग नहीं मारना, आपको डायरेक्ट वैल्यू ठोकनी होती है। पर जो माइनस और प्लस होता है वो डिनोट करता है एल एच एल और आर एच एल को। भाई साहब जो क्वेश्चन अब बहुत देर से मैं वेट कर रहा था वो मेरी अखियों के सामने आ गया है, तो प्लीज इस थ्री के चक्कर में आप कंफ्यूज ना हो, तो प्लीज ध्यान से समझना, मैंने उस थ्री को ही छिपा दिया। इसे बोलते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब आएगा मजा।
चलिए, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब किस किस को पता है? प्लीज एक बार हैंड रेस कर दो। इसे बोलते हैं greatest integer function. Greatest integer function, इसकी अपनी एक खासियत होती है ग्रेटेस्ट इंटीजर की। Thank you कुशल। बस मुझे ये बताओ ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब किस किस को पता है? अब यहाँ ये क्वेश्चन मैं कम से कम 10 मिनट लूंगा इसे समझाने में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये कॉन्सेप्ट। सच बताऊं, कई बच्चों के एनसीईआरटी, जिसको घमंड है ना अपने आप पे, वो पहले तो सबसे पहले एनसीईआरटी के 5.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 19 देख ले। अगर ये कॉन्सेप्ट अगर समझ आ गया तो 19 क्वेश्चन का भी कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी समझ आ जाएगा। मेरी बात समझ रहे हो? तो जल्दी से प्लीज मेरी बातों को ध्यान से समझिए। क्या कह रहे हो सर? अभी पहले बुक खोल के देखते हैं एनसीईआरटी का क्वेश्चन एक्सरसाइज 5.1 का क्या क्वेश्चन नंबर 19 ऐसा ही है बेटे, उसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर का यूज हुआ है। तो ध्यान रखना, छोटी छोटी बातें ही हमारे को 100 नंबर की तरफ लेके जाएंगी। 100 टारगेट मतलब 100 ही होगा, एक नंबर नीचे नीचे ये। चलिए चलो मैं आपसे कुछ वैल्यूज बोलूंगा, आप आराम से आंसर देना, ठीक है। जैसे कि पहले मैं अपनी तरफ से कुछ वैल्यूज बोल रहा हूं, उसका आंसर समझना। अगर मैंने बोला 2.7153, तो ये आती है वैल्यू 2 और 3 के बीच में, यस और नो? ये जो वैल्यू आती है वो 2 से 3 के बीच में आती है। तो इसमें हमेशा याद रखना ग्रेटेस्ट इंटीजर वैल्यू कहती है कि जिन दो इंटीजर्स के बीच में वैल्यू हो। पहले मेरी बातों को प्लीज ध्यान से सुनना जो मैं आप सभी से बोलूंगा, ठीक है। क्या आप सब तैयार हैं? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ। तो वेट सुनो, नियरेस्ट वैल्यू नहीं लेते, नियरेस्ट वैल्यू नहीं लेते, ये भी ध्यान रखना। लेफ्ट नियरेस्ट वैल्यू भी नहीं होती, बहुत छोटी सी बात है, बहुत आराम से समझना। सुनो क्या होगा, जिन दो इंटीजर्स के बीच में हो, छोटा और बड़ा, तो हमेशा छोटा वाला लेंगे, पहले वाला। जैसे कि 5.999, ये किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? पहले मेरा क्वेश्चन का आंसर दो सभी। 5.9999 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? 5 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? 5.99999, जल्दी बोलो। 5.99999 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? जल्दी बोलो। 5.99999 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? जल्दी बोलो। 5 और 6 के बीच में, वेरी गुड, 5 और 6 के बीच में, तो हमेशा पहले वाला इंटीजर लेंगे, यानी इसका आंसर हो जाएगा 5। आया समझ? इसे बोलते हैं greatest integer function. Very good Neelam, Sahil, Sushant, Keshav. ओ बेटे, ओ ये कौन है? देशलू कविता 57। भैया नियरेस्ट वैल्यू बोलनी है इंटीजर में, ठीक है। दोबारा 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 अगेन, अगर मैंने बोला 7.2, अगेन बताओ 7.2 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? 7.2 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? जल्दी बोलो। 7.2 किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है? क्योंकि अगर आपको ये वाला कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया तो मैं आगे तक हमेशा ये कॉन्सेप्ट आप हमेशा बचने की कोशिश करोगे।
सेवन और एट के बीच में, तो इसका आंसर कौन सा होना चाहिए? सेवन। अरे वाह, अब आया समझ। यानी कि 11.5 का भी आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी बोलो जल्दी बोलो, 11। 12.499 का भी आंसर क्या हो जाएगा? 12। बहुत अच्छे। अगर अगेन 5.89 का आंसर क्या हो जाएगा? ये किन दो इंटीजर्स के बीच में है? ये 5 और 6 के बीच में है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 5। आया समझ? यानी कि अगर मैं आपसे कहता हूं h tends to zero का मतलब होता है जीरो के आसपास, यानी एग्जैक्ट जीरो तो नहीं होता। अगर मैं आपसे कहता हूं सेवन माइनस एच, तो देखते हैं किसका आंसर बिल्कुल सही आता है इस बात का। इसका मतलब है सेवन माइनस कुछ कुछ, वरना जीरो के आसपास मैं कम कर रहा हूं, एग्जैक्ट में जीरो नहीं कर रहा, जीरो के आसपास कम कर रहा हूं। तो सेवन माइनस एच का आंसर क्या आना चाहिए? जल्दी बोलो। बहुत बढ़िया भाई साहब, आज तो छत्तीस के छप्पन बना दिए तुमने। <coughs> यस यस प्रियांशु, मैं भी यही देख रहा हूं, हाफ सेंचुरी आज तो कब की करा दी तुमने। यस बेटा श्रीशांत, अगर आप बने रहोगे तो एमसीक्यू के लिए मैं इतने बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चंस लाने वाला हूं। ओ बेटे प्रियांशु, केशव, प्रियांशु, ट्विंकल गलत है, शुभम, वैभव, अरे अरे बहुत बढ़िया शुभम, बहुत बढ़िया। ये जितने भी आंसर सेवन दे रहे हैं, सेवन नहीं आएगा, सिक्स आएगा, आंसर सिक्स आएगा। बताता हूं क्यों आएगा। जिसको अब कंफ्यूजन है वो प्लीज ग्रीन मार्कर से लिख रहा हूं, ध्यान से समझना। टू माइनस, अगर मैं आपसे अभी से कहता हूं सपोज, ध्यान से समझना, अगर मैंने लिखा थ्री माइनस एच और मैंने कहा एच टेंड्स टू जीरो है, तो यानी कि जीरो के आसपास three minus zero point zero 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 one, यानी कि two point nine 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 answer हो जाएगा, यानी कि इसे टू ही तो लिखा जाएगा। यस और नो? अगर मैं ऐसे ही कहता हूं थ्री प्लस एच, तो इसका आंसर क्या होगा? Three plus three plus zero point zero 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 one something answer हो गया, यानी three point zero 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 one, यानी कि थ्री। इन शॉर्ट, अगर किसी इंटीजर में कोई माइनर वैल्यू कम की जाती है, क्या बोला? अगर किसी इंटीजर में कोई माइनर वैल्यू कम की जाती है तो पीछे वाला इंटीजर आता है, और अगर कोई माइनर वैल्यू आप ऐड करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। आया समझ? ध्यान से समझो, ये वाला क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पे समझाया है। आया समझ बेटा जी? जल्दी बोलो आया आया आया, जल्दी बोलो आ, आया आया आया, बोलो हाँ आया। जल्दी से रिप्लाई कर दूं ना, आया। क्या आप सबको समझ आया? बोलो हाँ। चलो, तो यानी कि जहां जहां x दिखेगा, क्या बोला मैंने? जहां जहां x दिखेगा वहां वहां मैं क्या लिखूंगा? जल्दी बोलो। इस वाले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं किसका आएगा। जहां जहां x दिखेगा वहां वहां मैं क्या करूंगा? जल्दी बेटा। साहिल, दीपक, ट्विंकल, शुभम, शिशांत, कुशा, कुशल, प्रेरणा, राशीष वन। तो वेट, तो जहां जहां x होगा वहां पे three minus h greatest integer में, यस और नो, और ब्रैकेट में थ्री माइनस एच। अब सुनो सुनो सुनो, आप सभी अपने हो इसलिए मैं ये वाला स्टेप बता रहा हूं, घमंड तो नहीं करोगे अगर ज्यादा समझ आ रहा है तो, ठीक है। ध्यान से देखना, लिमिट नहीं रखी है मैंने कोई, मैंने ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब अप्लाई करा है, ध्यान से समझना। थ्री माइनस वन हो जाएगा ये, क्यों? क्योंकि अगर कोई मैं माइनर वैल्यू कम करूंगा तो इसका आंसर टू आएगा बाहर निकल के, इस पूरे का, किस पूरे का बताता हूं, इस पूरे का जो आंसर आएगा, इस पूरे का आंसर टू आएगा। ये सोचो, क्योंकि जब मैं माइनर वैल्यू कम करूंगा तो पूरे एक कम करने के बराबर है, है ना। तो यहाँ पे क्या रहेगा, माइनस के वे माइनस के थ्री प्लस के एच। अब जहां जहां एच दिखेगा वहां पे जीरो रख दिया, तो आंसर आया माइनस वन। आया समझ? बोलो हाँ, जल्दी बोलो आया आया आया, जल्दी बोलो हाँ आया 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 आया। अब आएगा मेन कॉन्सेप्ट, यहां तक क्लियर है? बोलो हाँ। ओ सर, आने वाली क्लासेस में क्या हम ये सारे फॉर्मूले सीखेंगे? हाँ बेटा जी, जिन जिन बच्चों की क्लास 11 थोड़ी सी डिस्टर्ब है तो मैं उन सभी की जानकारी के लिए ये बताना चाहूँगा कि ये जो सारे फॉर्मूले आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, मैं हर एक फॉर्मूले को बहुत आराम से, बहुत अच्छे से टुकड़ों में रगड़ रगड़ के आप सबको याद करा दूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ उस इन सारे फॉर्मूलों को अगर आप चाहते हैं कि आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाए और Continuity के क्वेश्चन को वन शॉट अटेम्प्ट एक ही बार में एमसीक्यू के आंसर को मार्क करना चाहते हैं, तो ध्यान रखना मेरी आने वाली क्लासेस के अंदर हर छोटी से छोटी बात को मैं बहुत प्यारी प्यारी बातें आपको बताने वाला हूं, ठीक है। क्या आप सब तैयार हैं? बोलो हाँ। एक बार प्लीज रिप्लाई कर दीजिए क्योंकि अब हमारा कॉन्सेप्ट असली शुरू होने वाला है। क्या आप सब तैयार हैं? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ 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 हाँ। पिंके, राशीष, क्या हो गया बेटा? जल्दी बोलो, क्या आप सब तैयार हैं? बोलो हाँ। चलिए, तो ये रहा स्क्रीन पे पार्ट नंबर टू, जो कि इस कॉन्सेप्ट में मैं आप सभी को कराने वाला हूं। क्या आप सब तैयार हैं? सुनो, अब देखो, जिसको घमंड है कि उसे Limits आती है, या मैं ये कहना चाहूंगा बहुत अच्छी बात है कि उसे बहुत बढ़िया तरीके से आती है, तो ये चार क्वेश्चंस मैं फैक्टराइजेशन के अंदर कराने वाला हूं। प्लीज आप इनको एक तरफ स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद इन क्वेश्चनों को एक बार आप ट्राई कर लीजिए। मेरी बात समझ रहे हो? फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
और इन क्वेश्चनों को एक बार आप सभी ट्राई कर लीजिए। बेटा जी पिंकी दोबारा से वीडियो को एक बार आराम से स्टार्टिंग से देखना, समझ आ जाएगा, ठीक है। अगर नहीं आएगा तो मैं फिर से बता दूंगा, ठीक है, डोंट वरी बेटा, ठीक है। देखो मुझे कहीं ना कहीं क्लास में थोड़ा सा तो आगे बढ़ना पड़ेगा, इस वजह से थोड़ा सा मेरे साथ पेशेंस रखो, समझ आएगा। अभी आने वाले क्वेश्चन में फिर से आएगा समझ, ठीक है। चलिए तो रेडी, इन क्वेश्चनों को प्लीज एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वेट, अब सुनो मेरी बात ध्यान से, मैं आप सभी से ना एक क्वेश्चन कह रहा हूं करने के लिए। ये क्वेश्चन कैसे होंगे, चलो मैं हिंट देता हूं एक तरफ। पहला क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने। अगर मान लो कोई क्वेश्चन है लिमिट x tends to 2 और यहाँ पे है एक्स स्क्वायर माइनस फोर और एक्स स्क्वायर माइनस के फाइव एक्स प्लस के सिक्स। अब आप तो देखते ही तुरंत क्या ठोकोगे, जहां जहां x दिखेगा वहां पे टू ठोक दोगे। तो मैं भी वही कर रहा हूं, टू जैसी मैंने ठोका तो टू का स्क्वायर माइनस फोर, टू का स्क्वायर फोर माइनस के फाइव इंटू टू प्लस के सिक्स, जीरो बाई जीरो आ गया यूं तो। और जब भी किसी क्वेश्चन में, क्या बोला मैंने, जब भी किसी क्वेश्चन में जीरो बाई जीरो फॉर्म आ जाए, जिसे हम बोलते हैं इनडिटर्मिनेंट फॉर्म, तो समझ जाएंगे क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। यानी मैं बताना चाहूंगा इनडिटर्मिनेंट फॉर्म किसे बोलते हैं, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म किसे बोलते हैं, प्लीज ध्यान से समझना। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म यानी ऐसा कुछ कभी भी नहीं बनना चाहिए क्वेश्चन में लिमिट लगाते समय। अगर आ जाए तो समझ जाना कि क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। जीरो बाई जीरो नहीं बनना चाहिए, इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी नहीं बनना चाहिए, जीरो इंटू इन्फिनिटी नहीं बनना चाहिए, वन की पावर इन्फिनिटी नहीं बनना चाहिए। बात समझ रहे हो, जीरो इन जीरो बाई जीरो नहीं बनना चाहिए और जीरो इंटू इन्फिनिटी नहीं बनना चाहिए, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी नहीं बनना चाहिए। अगर ऐसा कुछ बन रहा है तो समझ जाना कि क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। आया समझ? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ। यानी समझ जाना क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। आया आया आया, जल्दी बोलो हाँ आया। तो यानी कि इस क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। क्लियर है? बोलो हाँ। अब उस लोचे को खत्म करने के लिए क्या किया जाएगा, फैक्टराइजेशन मेथड। तो प्लीज सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें। यस, देखो क्या करेंगे, लिमिट x tends to 2, तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर को क्या लिखा जा सकता है, जल्दी बोलो। एक्स स्क्वायर माइनस फोर को क्या लिखा जा सकता है, x plus two x minus two. आया आया आया, वेट, और इधर टूटेगा middle term. Middle term split से मतलब क्या है, minus three x minus two x plus six लिख सकता हूँ, बोलो हाँ, बोलो ना हाँ। तो लिमिट ऐसे क्वेश्चनों के लिए भी बनी है, क्लियर है।
अरे वाह, thank you Ajay भैया, मैंने thank you बोल दिया अजय को, thank you. Okay सुनो सुनो सुनो, अब वेट, तो जब आप मिडल टर्म को स्प्लिट कर दोगे तो x plus two as it is, x minus two as it is, यानी कि डिनोमिनेटर में क्या मैं x minus three और x minus two लिख सकता हूँ? बोलो हाँ लिख सकता हूँ, यस और नो? जल्दी बोलो यस और नो? यस। ओ बेटे की जान, यू तो कट रहा है, और जहां कट रहा है काट दो, कट देनी सी। अब वेट, फिर वही वाली बात, जहां जहां x दिखेगा, क्या बोला मैंने, जहां जहां x दिखेगा वहां वहां क्या रखोगे, टू रखोगे। तो यानी जहां जहां x दिखेगा वहां क्या रखोगे, टू। तो two plus two upon two minus three, answer आया फोर अपॉन माइनस वन, आंसर आया माइनस फोर। आया समझ? जब हम Continuity के क्वेश्चंस करते हैं तो जब भी कहानी फंस जाएगी तो याद रखना या तो प्रॉपर्टी यूज होगी या फैक्टराइजेशन मेथड, रेशनलाइजेशन मेथड, यानी जो आने वाली क्लासेस में हम वो छोटी-छोटी बातें सीखेंगे। क्लियर है? बोलो हाँ। चलो तो यानी कि पहले का आंसर फटाफट देखते हैं किसका आंसर पहले का आता है, जल्दी से फटाफट क्वेश्चन नंबर वन, जल्दी से क्वेश्चन नंबर वन देखो कितने जनों का आता है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर वन का आंसर किसका किसका आता है, जल्दी let's see. पहले का आंसर, पहले का, पहले का बेटा मुकेश, प्रियांशु, दीपक, कुशल, बेटे शुभम, मुकेश, प्लीज मेरे क्वेश्चन का आंसर दो पहले वाले का। Question number one, question number one. सच बता रहा हूं, जितने पचास जने दिख रहे हैं ना, अगर ये पचास जने भी मेरा साथ देते सौ में से सौ दिलवा दूंगा भाई साहब, पांच जनों को मिनिमम, बाकी तो कोई ना कोई गलती करी आता है ना, सही बात है। और सबने भाई साहब मेरी बातों को पूरा हंड्रेड परसेंट मान लिया तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी है गारंटीड। ये भी बात क्लियर कर रहा हूँ, कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी ना, मेरे इतने स्टूडेंट्स के हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आए हुए हैं, तो फिर आप तो कुछ भी नहीं यार, बड़े प्यार से आएंगे यार। अगर छोटी-छोटी बारीकियों को ध्यान से समझा जाए ना तो हंड्रेड कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी ना है। सौ नंबर का पेपर होता है तो सौ नंबर लाए जा सकते हैं, क्यों जी? और two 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 answer आगा टू। कैसे है मैं बताऊंगा कैसे। क्या मैं इसको वन का स्क्वायर लिख सकता हूँ? बोलो हाँ, बोलो ना हाँ। और अगर मैं इसको कोपचे में ले आके जीरो ठो-, वन ठोकता हूँ तो one minus one, one minus one, zero बाद जीरो, यानी क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। और उस लोचे को खत्म करने के लिए क्या करेंगे, फैक्टराइजेशन। तो x minus one से x minus one cut गया, जहां जहां x दिखेगा वहां पे क्या रख दूंगा, वन। तो वन प्लस वन आंसर आया टू। आया आया आया, बोलो हाँ आया, जल्दी से बोलो हाँ आया।
Yes, next question number two. चलिए जल्दी से बताइए किसका आंसर आएगा पहले। I am waiting, I am waiting, I am waiting, I am waiting. देखते हैं किसका आंसर, दूसरे का आंसर देखते हैं किस किस का सही आएगा। बिल्कुल मजा तो तभी है जब मैं भी कराऊं और आप भी करो। सच में मुझे इस बात से मतलब नहीं है कितने वॉचिंग है, मुझे सिर्फ इस बात से मतलब है जितने वॉचिंग है वो बिल्कुल कॉन्टिन्यूअस मेरे साथ कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं क्वेश्चन। जितने बंदे आंसर दे रहे हैं मुझे उन बातों से मतलब है, सच बताऊं तो। और मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि आप मेरे साथ आंसर कर रहे हैं। जल्दी से जल्दी से। इसी बात पे तो थॉट याद आ गई, खुशियां मिलती नहीं मांगने से, मंजिल मिलती नहीं राह पर रुक जाने से, भरोसा रखना खुद पर और उस रब पर, देता है वह सब कुछ सही वक्त आने पे। यस और नो? ठोको तालियां। ओके जल्दी जल्दी जल्दी। ओ बेटे, सुनीता ने भी, प्रियांशु ने भी, अजी अभिजीत ने भी माइनस वन बाई थ्री, वैभव बहुत बढ़िया, नित्यम, ट्विंकल बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, सबने answer minus one by three बोला है। चलो मेरी बारी, ठीक है, मैं भी करके देख लूं, मेरी बारी मैं भी कर लूंगा, ठीक है। हाँ ऐसे तो फिर चीटिंग होगी ना, सिर्फ आप आप करोगे, जिसको नहीं आया होगा वो भी तो देखेंगे। पहले और लास्ट वाले की पहले मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। जो भी मल्टीप्लाई करके आता है ना, तो बीच वाले के ऐसे दो टुकड़े करते हैं कि उनकी मल्टीप्लाई के बराबर आए। ओहो, तो मैं minus two x minus five x लिख सकता हूँ क्या बेटा? दोनों की मल्टीप्लाई करके देखो, प्लस के टेन आ रहे हैं ना, बोलो ना हाँ। और घूर घूर के देखो जरा शुरू के दो को, क्या देख रहे हो? टू एक्स कॉमन आएगा तो ब्रैकेट में एक्स माइनस वन और माइनस के फाइव कॉमन लूंगा तो एक्स माइनस वन। यहाँ तक समझ आया? बोलो हाँ आया आया आया। और डिनोमिनेटर में जब मैं एक्स माइनस वन पूरे में से कॉमन लूंगा तो टू एक्स माइनस फाइव हो जाएगा, और एक्स माइनस वन से एक्स माइनस वन जहां कटा तो जहां जहां एक्स दिखेगा वहां वहां क्या रखोगे? वन, और one upon two minus five answer आया माइनस वन बाई थ्री। ओ बेटे वेरी गुड वेरी गुड, ये तो बहुत बढ़िया बात है, कई जनों का आंसर बिल्कुल सही आया है। Thank you Priyanshu, Shubham. आप बेटे, मैं तो डिश परोस के देख रहा हूं, जो दे रहा हूं, जो सारे के सारे कह रहे हो आ गया स्वाद। <laughs> इधर देखो, चलो अब आएगा मजा, अब आएगा मजा। क्वेश्चन नंबर थ्री, चलो फटाफट, ये क्वेश्चन नंबर थ्री, जल्दी से क्वेश्चन नंबर थ्री, फटाफट फटाफट फटाफट, टाइम कम है, क्वेश्चन ज्यादा है, प्लीज फटाफट आंसर करो। Yes, next question number three, question number three, अब आएगा मजा।
ओ अजय भट्ट, नेट खत्म हो गया, ओ अफसोस। चलो पहले तो इसको मैं इतने कोपचे में लेके आता हूँ, बाकी आप सभी सॉल्व करो। जहां जहां एक्स था मैंने वहां पे वन ठोक दिया, मैंने ये पाया, ओहो यूं तो वन रखने पे two plus one minus three, ऊपर minus one into zero upon zero, zero by zero, इसका मतलब क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। अब सर क्या करें, क्या करें, क्या फैक्टर बनाओ, दिमाग लगाओ, आंसर लाओ। देखते हैं किसका आंसर पहले आएगा, कौन विजेता घोषित कहलाएगा आज का। Let's see. ओ बेटे देखते हैं, सुनीता सुनीता जी जी कह रही हैं कि वन बाई टू आंसर आया है। अरे वाह, जितिन भैया भी पीछे पीछे ये कह रहे हैं कि मेरा भी आंसर सर वन बाई टू आया है। अरे वाह, बहुत बढ़िया जी, तुम सबने तो मजा बांध रखा है यार। ऐसे लग रहा है इधर से आलू डाला उधर से तुमने सोना निकाला है, मतलब इधर से मैंने क्वेश्चन डाला उधर से तुमने आंसर निकाल दिया यार इतनी देर में। ये तो गलत बात है, देखो जल्दी जल्दी आंसर कर रहे हो आप तो। शाबाश ट्विंकल बेटे। ना ना बिंद्रा साहब, ना ना गलत कर रहे हो आप, गड़बड़ कर रहे हो आप। जल्दी से देखते हैं किसका आंसर पहले और सही आएगा। बिल्कुल मेरी बारी, अब मैं करूंगा, ठीक है, अब मेरी बारी। कुशल ने भी, दीपक ने भी, कुशल भी, सभी का वन बाई टू आया। अरे वाह यार बहुत बढ़िया, यानी कि वन बाई टू। ओ बेटे पिंकी गुप्ता दीदी कह रही हैं कि minus one by ten, different answer है मेरा। Let's see, check करते हैं बेटा जी, हो सकता है आप सही हो, हो सकता है आप गलत हो, depend on situation, depend on situation. तो टू एक्स स्क्वायर यानी इसके फैक्टर बनेंगे, फैक्टर क्या बनेंगे, three x minus two x, yes और नो। यहां तक सभी को समझ आया? मिडल टर्म स्प्लिट करना आता है, बोलो हाँ। Two x minus three root x minus one, yes. Let's see, देखते हैं किसका आंसर बिल्कुल सही आता है। एक्स कॉमन निकाला तो टू एक्स प्लस थ्री हो गया, माइनस वन कॉमन निकाला तो टू एक्स प्लस थ्री हो गया। फिर limit x tends to one, अगर आप सभी अपनी आंखों को सामने टिकाए रखें तो मैंने ये पाया, क्या पाया मैंने, मैंने ये पाया कि टू एक्स प्लस थ्री तो बाहर निकल गया, ये रूट एक्स माइनस वन हो गया है। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत है? बोलो हाँ। यहाँ तक समझ आया? बोलो हाँ, बोलो हाँ, बोलो हाँ। फिर two x minus three root x minus one as it is. सभी आप अपने हो इसलिए मैं ये वाला स्टेप बहुत अच्छे से बता रहा हूँ कि एक्स को रूट एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं यस और नो, जिसकी वजह से limit x tends to one तो टू एक्स माइनस थ्री फिर root x minus one divide by two x plus three और root x plus one root x minus one लिखा जा सकता है। ये बात क्लियर है? बोलो हाँ। जिसमें कि रूट एक्स माइनस वन से रूट एक्स माइनस वन कट जाएगा, तो two into one minus three upon two plus three और ब्रैकेट में वन प्लस वन, ओ बेटे माइनस वन बाई टेन। अरे वाह शाबाश। सबसे पहले मैं एक तरह से कॉन्ग्रेचुलेशन विश कीजिएगा, सबसे पहले जो आंसर आया था वो पिंकी जी जी का आया था, पिंकी गुप्ता। प्लीज सभी कॉन्ग्रेचुलेशन विश कीजिए पिंकी जी जी को। पिंकी जी जी ने बिल्कुल परफेक्ट आंसर और सबसे पहले दिया। जितने भी भेड़ चाल चल रहे थे ना यहाँ पे वन बाई टू वाले, वो समझ गए होंगे क्या गलती कर रहे हैं, ये गलत बात है यार। सभी प्लीज पहले तो फटाफट पिंकी जी जी को कॉन्ग्रेचुलेशन विश कीजिए। पिंकी बेटा वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अपनी मेहनत से करा और एक शॉट में करा, जल्दबाजी नहीं करी। और तुम पता नहीं क्या करने में लग रहे हो सारे। फिर कहते हैं पेपर में सर नंबर कट गए, मेरा तो सही था, पता नहीं टीचर को मेरे से खुंदस में रहता होगा, प्रैक्टिकल में नंबर काट लेते हैं फिर स्कूल में भी नंबर काट लेते हैं। यस शाबाश बेटा शाबाश। आया समझ? बोलो हाँ। क्या आपको समझ आया? आया आया। पिंकी बेटा सबको कॉन्ग्रेचुलेशन विश कर दीजिए। यस सर जनजोत सिंह, सर जनजोत सिंह कह रहे हैं भैया अगला क्वेश्चन। यस ऑफ कोर्स बेटा जी, अगला क्वेश्चन, अगला question. Yo man thank you बेटा जी। पिंकी बेटा सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन विश कर दो, वो थैंक यू बोल दो, सॉरी। चलिए अब wait, last question number fourth, इसके बाद हम नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे, कॉन्सेप्ट ही डिफरेंट होगा। अब पहले फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर फोर्थ जिसका आंसर क्या है, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या है, क्या है, क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या आया है? आया आया आया, जल्दी से बोलो। पिंकी बेटा आप तो कहीं दिख ही नहीं रहे मुझे। चलिए थैंक यू बोल दिया पिंकी दीदी ने। ये शुभम प्रेरणा, ओ बेटे अब तो सुनीता जी जी सबसे फास्ट, सबसे पहले आंसर दिया है। अब तो पुनीत भैया ने वन बाई फोर, ओहो गड़बड़ करते हो, जीरो बाई जीरो आ जाएगा अगर डायरेक्ट रख देंगे तो। इसे x plus three x minus three लिख दिया मैंने, और यहाँ पे मैंने ले लिया एलसीएम डायरेक्ट। बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, बहुत ही छोटा क्वेश्चन है ये तो as compare to other questions के। यस और नो? एक्स माइनस थ्री इधर आ गया प्लस एक्स प्लस थ्री इधर आ गया, नु कटगा नु भी कटगा, तो x minus three जो क्वेश्चन बचा वो बताता हूँ, x tends to three के साथ x minus three plus x plus three, तो थ्री से थ्री भी कट गया, तो यानी limit x tends to three के साथ क्या आ गया, टू एक्स आ गया, तो जहां जहां एक्स होगा वहां पे थ्री रख देंगे तो आंसर आ जाएगा सिक्स। आया आया आया, जल्दी बोलो ना, हाँ आया। Yes, confirm answer is six. Very good. जिन जिन्होंने आंसर बिल्कुल सही दिया है उनके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, शाबाश बेटा जी, टेक केयर। अभी रुको रुको रुको, अब मैं अगला कॉन्सेप्ट कराऊं तो मैं आप सबकी जानकारी के लिए बता दूं, अब ये फॉर्मूले अभी तो, अबे अभी तो फॉर्मूले भी हैं बेटे, बहुत सारी बातें हैं, ऐसे कैसे, अभी तो मजा आएगा। अब आते तीसरे कॉन्सेप्ट की तरफ। अब आते हैं x की power n to the power a to the power n। ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, अगर जिसको थोड़ी सी दिक्कत आए वो पेशेंस रखना, ठीक है, मेरी बात समझ रहे हो। यानी कि अब की क्लास में अब हम x की पावर n ये फॉर्मूले के बिहाफ पे करेंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहां पे फॉर्मूले की तक हमारी सोच नहीं जा पाती। तो पहले तो आप स्क्रीनशॉट खींच के रख लीजिए, जिसका मन करे कि वो टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता और मैं भी नहीं चाहता कि आप अपना टाइम वेस्ट करें या नेट बचाना चाहते हैं, तो तरीका यही है, स्क्रीनशॉट लो और छः के छः क्वेश्चन खुद से करना शुरू कर दो, जल्दी से जल्दी से। मैं बस कॉन्सेप्ट करा रहा हूँ धीरे धीरे। पुनीत फिजिकल एजुकेशन का है फिर भी यहाँ पे क्या कर रहा है भाई, जल्दी से ये वाले कॉन्सेप्ट जो आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे, ठीक है, दिख रहे हैं, इसको फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन क्वेश्चनों को एक बार आप सब ट्राई करेंगे। चलो अब मेरी बारी। तो सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें, इन क्वेश्चनों को कब और कैसे यूज किया जाएगा। पहले प्रॉपर्टी समझते हैं। Limit x tends to a, क्या बोला मैंने, limit x tends to a, limit x tends to a x की power n minus a to the power n upon x minus a हो, तो प्रॉपर्टी को अभी हमारे को याद करना है, एक समय बाद इसकी प्रूविंग भी आपको आ जाएगी। तो फॉर्मूला होता है पावर को नीचे लाके एक कम करना, पावर को नीचे लाके क्या करेंगे, एक कम करेंगे। अच्छा सही है बेटा पुनीत, देख लो आराम से। और जो maths वाले बच्चे हैं उनको बोल देना वो क्लास ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है, अगर आपको अच्छी लग रही है क्लास तो। तो चलिए, जहां जहां एन होगा पावर को नीचे लाके एक कम करेंगे। सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें, जो क्वेश्चन में एन होगा वो पहले एक एग्जांपल मैं अपनी तरफ से करके बताऊंगा। जैसे मान लो कि कोई क्वेश्चन है limit x tends to two x की पावर टेन माइनस टू की पावर टेन, Divide by x minus two. तो जब आप कंपेयर करोगे दोनों की, ऊपर और नीचे वाले की, तो ये बताओ n क्या है, जल्दी बोलो n क्या है, n जल्दी से बोलो n क्या है। यस, जल्दी से बोलो n क्या है according to question. Yes very good 10। अच्छा, तो यानी कि मैं फॉर्मूले के अकॉर्डिंग 10 और a क्या है, जब आप कंपैरिजन करोगे तो a क्या है, जो यहाँ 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 तीनों जगह हो, तो a हो गया 2, तो 2 की पावर 10 माइनस 1। ऐसे करके हम क्या करेंगे, फॉर्मूले का यूज करेंगे। ठीक है बेटा, तो आंसर क्या हो जाएगा, 10 2 की पावर 9, तो 10 इंटू पाँच सौ बारह, तो आंसर आ गया 5120। आया आया आया, जल्दी बोलो हाँ आया। तो चलो इसी बात पे जो बराबर में आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर 1, तो इस क्वेश्चन को एक बार आप ट्राई करो। मैं एक एक करके आपको देता जाऊंगा, फिर आराम से कराता जाऊंगा, मेरी बात समझ रहे हो? तो चलो ये पावर 5 है, तो हम ए की पावर 5 और बी की पावर 5 का फॉर्मूला नहीं जानते हैं, बात समझ रहे हो? इसलिए हमारे को प्रॉपर्टीज का यूज करना पड़ेगा। पर सर प्रॉपर्टी का यूज क्यों कर रहे हैं भैया? एक्स की जगह 3 रख के देख लो, जीरो बाई जीरो आएगा, और जब भी जीरो बाई जीरो फॉर्म आएगी तो यानी क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। क्लियर है? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ। 405, 15 की पावर 4 तो नहीं आएगा, गड़बड़ है भैया। तो n क्या है, 5, n a की पावर 5 माइनस 1, तो यानी क्या रहेगा, 5 इंटू थ्री की पावर 4, तो 5 इंटू एटी वन, आंसर आया 405। बेटा मुकेश 405 आंसर आएगा। मंजू सी सर्जन जोत, सही है ना spelling? Nityam, Twinkle, very good बेटा, शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे। कुशल वर्मा, अरे बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे। ये समझ आ रहा है? बोलो हाँ। आया आया आया, जल्दी बोलो हाँ आया। क्या आप सबको समझ आया?
चलो तो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखते हैं ये क्वेश्चन कितने जने कर पाते हैं। अगर नहीं होगा तो इसके भी पे मैं प्रॉपर्टीज बता दूंगा, अगर आप कहोगे तो, नहीं तो मैं इसे दो तरीके से करूंगा। देखो, हालांकि एक प्रॉपर्टी ऐसी भी होती है कि x की power m minus a to the power m अगर अलग हो, s x की पावर n a की पावर n हो, तो m by n लिख के, m by n लिख के a की पावर m minus n कर सकते हैं हम। नहीं समझ आई ना तो इसे प्रूफ करके बताऊंगा अभी, ठीक है। चलो वेट, बताता हूँ, एक बार ट्राई करो फटाफट जल्दी। इस वाले क्वेश्चन से समझ आ जाएगा, don't worry Ajay Bhatt. देखो limit x tends to two, क्या मैं इसको x की पावर फाइव और टू की पावर फाइव लिख सकता हूँ? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ। इस वाले क्वेश्चन में आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, don't worry, अभी तो बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं। अब वेट, तो यानी कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर आप खुद से सोचो, अगर मैं टू रखता हूं तो टू रखने पे जीरो बाई जीरो फॉर्म बननी है, येस और नो? टू रखने पे जीरो बाई जीरो फॉर्म बननी है, येस और नो? तो यानी कि क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है, और उस लोचे को खत्म करने के लिए हम क्या करेंगे? अरे वाह, चार आंसर आ चुके हैं अब तक मैं जो देख पा रहा हूं आप में से। तो सुनो कैसे करेंगे, देखो समझाने के लिए करता हूं इसे। क्या मैं x की पावर फाइव माइनस टू की पावर फाइव के नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को x square minus two square को x minus two से अगर मैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिवाइड कर दूंगा, क्या ये मुझे मना करेगा? जल्दी बोलो, हैं? क्या ये मुझे मना करेगा? हैं? नहीं ना। अब क्या किया जाए, लिमिट, अब समझो जरा, x tends to to, ऊपर वाले में लिमिट अलग अप्लाई करूंगा और नीचे वाले में लिमिट अलग अप्लाई करूंगा, यानी x की पावर फाइव टू की power five x minus two अलग, x की पावर टू टू की power two upon x minus two अलग। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? जल्दी बोलो, यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? अब वेट, तो यानी कि अब मैं ऊपर वाले में अलग फॉर्मूला लगाऊंगा, नीचे वाले में अलग। ये वाली प्रॉपर्टी का यूज अभी मैं बाद में करूंगा, पहले मैं उस प्रॉपर्टी का यूज करना चाह रहा हूं जो भी हमने ताजी ताजी सीखी है। Limit x tends to a x की power n minus a to the power n upon अगर x minus ए होता है तो फॉर्मूला लगता है एन ए की पावर n minus one.
तो यानी कि फाइव टू की पावर फोर हो जाएगा, यहाँ पे टू टू की पावर वन हो जाएगा, तो यानी फाइव बाई फोर, यहाँ पे two into two into two into two, टक टक टक, फाइव टू जा टेन, टू टू जा फोर, आंसर आया ट्वेंटी। वेरी गुड। जिन जिनका आंसर ट्वेंटी आया है उम्मीद करता हूं उनका बिल्कुल सही आया होगा। बेटा जी जो यूपी फोर्टीन एक्सपेरिमेंट्स, अगर आप अपना नाम बताओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ऐसा हमें तब पता चलेगा जब हमारे को प्रॉपर्टी नहीं पता होती है, फॉर्मूला बनाना होता है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम डिवाइड करते हैं। अरे पुनीत बेटा थैंक यू बेटा, थैंक यू सो मच आपके प्यारे से कॉम्प्लीमेंट के लिए, थैंक यू। चलिए आगे बढ़ जाऊं, जल्दी बोलो हाँ। चलिए अब इससे आप देखो, मैंने जान के जो आपको कॉन्सेप्ट अभी समझ नहीं आया ना, उसके लिए मैंने डिक्टो सेम क्वेश्चन लिया है। अब आप आराम से समझ जाओगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। बताओ क्या करना चाहिए इस क्वेश्चन में, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या करना चाहिए? अब आप खुद सोचो, अगर हमारे को फॉर्मूला बनाना है तो फॉर्मूला बनाने के लिए जैसे कि प्रॉपर्टी तो ये कहती है सीधा limit x tends to a x की power n minus a to the power n x minus a is equal to n a की पावर एन माइनस वन होना चाहिए। तो ये प्रॉपर्टी भी तो तभी बनाओगे ना जब आपको क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। जल्दी बताओ क्या आएगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मुझे क्या करना चाहिए? जी बेटा कुशल, इस कॉन्सेप्ट से समझ आ जाएगा आपको ये वाली बात। एक्सपेंड करके फायदा नहीं होता ना बेटा पिंकी, बेनिफिट नहीं मिलता। जैसे चलो उसे एक्सपेंड करके कर लेते, मान लो, क्या इसको कर लोगे? जल्दी देखो। तो अब भी हमारे को प्रॉपर्टी तो याद होनी चाहिए या फिर हमारे को कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए। तो मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं अभी कि limit x tends to a, यानी कि अगर आप सभी ध्यान से देखिएगा क्या कि x की power three by five minus a to the power three by five whole divide by x की power one by three a to the power one by three. क्या मैं x माइनस ए से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को डिवाइड कर सकता हूं? बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ।
आया आया आया। अब ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं? क्योंकि अगर आप सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें, इतने में अलग फॉर्मूला लग जाएगा ये वाला, और इतने में अलग लग जाएगा। ऐसा लिमिट कहती है। लिमिट कहती है आप लिमिट शब्द दोनों के साथ अलग अलग लिख सकते हो, समझे? जल्दी बोलो हाँ। अब इसके अकॉर्डिंग अगर मैं सॉल्यूशन को करने बैठूं तो ध्यान से देखो, पावर थ्री बाई फाइव तो नीचे आ गई, ए की power three by five minus one हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे भी एन, ए की power n minus one. Clear? सबसे नीचे वाला सबसे ऊपर चले जाता है, बीच वाला बीच वाले के, यानी three into three five into one. और जब बेस सेम होता है तो ऊपर वाली पावर में से नीचे वाली पावर कम हो जाती है। वन से वन कट गया तो नाइन बाई फाइव ए की पावर फिफ्टीन, नाइन माइनस फाइव, तो आंसर आया है नाइन बाई फाइव ए की पावर फोर बाई फिफ्टीन। आया समझ? जल्दी बोलो हाँ। यस सुनीता शाबाश, आ गया। चलो गौरव कैसे पहचाना? हाँ लग गए अपनी बातों में फिर से, आ गया, थैंक यू। ओके बेटा जी, शाबाश शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। क्या आप इससे अगला क्वेश्चन खुद से ट्राई करना चाहोगे? क्या इससे अगला क्वेश्चन खुद से ट्राई करना चाहोगे एक बार? सर ऐसे क्वेश्चंस नहीं दिया करो ना बेटे। एक्चुअली मैं ऐसे क्वेश्चन इसलिए दे रहा हूँ कि आपके सामने अगर वन टाइम आ गए तो आप एक बार में कर सको। यस जल्दी करो। हाँ कर सकते थे बेटा, जल्दी से बताओ क्या करेंगे। अरे सही बात है, ट्राई नहीं करेंगे तो आएगा कैसे? जल्दी बोलो क्या आएगा आंसर, आंसर बताओ आंसर। थैंक यू कुशल बेटा, थैंक यू सो मच। पर मैं आपको स्केड्यूल बता देता हूँ कुशल, और बाकी सभी जो आज यहाँ पे मौजूद हैं, जो बैचेस चलते हैं वो T T S Tuesday, Thursday, Thursday, Saturday, सेम चैनल पे मैं आप सभी को ठीक साढ़े सात से नौ बजे तक अच्छे से कंप्लीट कॉन्सेप्ट्स कराता हूँ और पूरा कराता हूँ। ये भी बता दूँ, शॉर्ट में नहीं करा रहा, जो भी टॉपिक उठाता हूँ उसको बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ, ठीक है। ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे अपने सभी दोस्तों को साथ-साथ बता दीजिए, अगर कोई टॉपिक उनका वीक है और अगर वही टॉपिक मैं करा रहा हूँ तो एक बार वो क्लास ज्वाइन करके देखें, उनको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जहाँ पे वो ऑलरेडी ट्यूशन पढ़ रहे हैं तो मैं उनको मना कर रहा हूँ, ऐसा नहीं बोला मैंने। उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए वो कम से कम क्लास ज्वाइन करके कॉन्सेप्ट तो स्ट्रॉन्ग कर ही सकते हैं, क्योंकि हमें बोर्ड में एग्जाम देना है, बोर्ड एग्जाम, किसी टीचर का एग्जाम नहीं देना कि किसी के मेंटल सेटिस्फेक्शन के लिए हम उसको पकड़े रखें। बात समझ रहे हो? तो इसलिए इन बातों को समझो, मैं भी टीचर हूँ तो मैं सबकी फीलिंग जानता हूँ। बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे को अपने कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करने हैं, जिसके लिए हम यहाँ पे मिले हैं, ठीक है। आया आया आया, जल्दी बोलो। Thank you Neha ji जी। अब सुनो, टेंड्स टू में ना पता है, अगर मैं ऐसे सोचो, अगर एक्स टेंड्स टू ए है, अगर मैं प्लस टू इधर से लिखता हूं तो प्लस टू इधर से लिखूंगा, बात तो एक ही रहेगी, यस और नो। भाई टू से टू कट जाएगा, तो यानी कि मैं यहाँ पे x plus two tends to a plus two कह सकता हूँ, यानी बिल्कुल फॉर्मूले के जैसा हो गया ना। कैसे दिखाता हूँ देखो, x प्लस टू के होल की power five by two minus a plus two के होल की power five by two, x plus two minus common ले लिया ए प्लस टू, तो यानी कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा x क्या है, x प्लस टू, a क्या है, a प्लस टू, n क्या है, फाइव बाई टू। यानी कि प्रॉपर्टी जो भी हमने सीखी थी उस प्रॉपर्टी को पहले मैं लिख देता हूं, आप आराम से कंपैरिजन करना कि x to the power n minus a to the power n x minus a को n a की पावर n माइनस वन लिखा जा सकता है, जिसके बिहाफ पे जो मैं क्वेश्चन अब कर रहा हूं उसको क्या लिखा जाएगा, पहले तो फाइव बाई टू नीचे उतरेगा, बेटे नीचे आओ, चलो नीचे आओ, और a प्लस टू के होल की power five by two minus one, यानी आंसर आया a प्लस टू होल की पावर थ्री बाई टू। आया आया आया। प्रेरणा दीदी कह रही हैं कि सर आपको पता है हमारे ना सिक्सटीन्थ जुलाई से स्कूल खुलेंगे, I will get back to my school friends. अरे वाह ग्रेट, अच्छे से स्टडी करना बेटा जी, और प्रोटोकॉल्स का ध्यान रखना कोविड के, ठीक है, थैंक यू।
यस, फाइव बाई थ्री है। ओहो, ये तो फाइव बाई थ्री था, मैंने अभी ध्यान दिया एक बच्चे के मैसेज से। चलो कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, फाइव बाई थ्री है, फाइव बाई थ्री कर देते हैं, फाइव बाई थ्री तो आंसर हो जाएगा टू बाई थ्री। क्लियर है, हो गया सही अब? हाँ हाँ सही बात है, ये क्वेश्चन तो मेरा भी है। कौन से स्कूल खुल रहा है भाई पंद्रह जुलाई से? चलो अच्छी बात है, खुलने चाहिए, मैंने शुरुआत तो रही है। भाई साहब अब जो क्वेश्चन मैं करने जा रहा हूँ ये क्वेश्चन समझना आप सबके लिए बहुत जरूरी है। हालांकि कई बच्चों को इलेवेंथ क्लास में नहीं समझ आता है, पर मैं ऐसे क्वेश्चनों को तरीके से समझाना चाहूंगा। क्या कोई ऐसा पर्सन है जो इस क्वेश्चन को करना चाहेगा? जल्दी बोलो जल्दी बोलो। बाबू ये तो मैं भी जानता हूँ, कई बच्चों का सेम आंसर होता है, स्कूल में समझ ही नहीं आता, पता नहीं क्यों। अच्छा करनाल से हैं दीदी, ओके बेटा। एक बार सभी एक बार अपनी अपनी प्लेस बताना, आप सभी कहाँ कहाँ से हैं। जैसे मैं गाजियाबाद से हूँ, फटाफट, I am in Ghaziabad NCR, बोले तो दिल्ली के नियरेस्ट लोकेशन। हम्म, और बाकी अगर आप सभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो देखते हैं, नहीं तो मैं इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा अभी जस्ट, तो उसके बाद इस क्वेश्चन को कराऊंगा। एक एडिशनल क्वेश्चन सिखाना पड़ेगा मुझे इसके लिए, तो प्लीज ध्यान से समझना। फॉर्मूला वॉर्मूला ना लगे यहाँ पे, पावर सिक्स को कौन ब्रेक करने बैठ रहा है। ओके, मैं हल्द्वानी, गुरुग्राम, उड़ीसा, अरे इतनी दूर से, उड़ीसा, अहमदाबाद, हल्द्वानी, रोहतक, पंजाब, भटिंडा, गाजीपुर, गुरुग्राम, दिल्ली, हल्द्वानी, एमपी। अरे वाह यार, मतलब मैं इतनी दूर दूर तक पहुंच गया। अरे वाह, कोई तो है मेरे गाजियाबाद से। <laughs> दिल वालों की दिल्ली से भी हैं। <laughs> अच्छा सुशांत, फिर तो बढ़िया है। चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो तो किसी दिन किसी ना किसी शहर में कभी ना कभी तो मिलना होगा आप सबसे, है ना। और जिस दिन भी मिलना होगा तो कोशिश करना आप सब भी मेरे से मुलाकात करें, ठीक है, मुझे भी अच्छा लगेगा। अनाउंसमेंट पहले ही डाल दिया करूँगा।
ठीक है, चलिए अब वेट वेट वेट, अब सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें। क्वेश्चन कभी कभी कुछ ऐसे देता है कि x plus one के होल की power suppose ten minus one zero two four divide by x minus one. अगर आप सभी ध्यान से देखो, क्या मैं पावर टेन ब्रेक कर सकता हूं? नहीं कर सकता। पर ह्यूमरस क्यों सुनीता जी जी मैं समझा नहीं। वेट, और जहां जहां x होगा वहां पे वन लिखूंगा तो आंसर क्या आएगा? जीरो बाई जीरो। और जब भी किसी क्वेश्चन में जीरो बाई जीरो आ जाए करे तो समझ जाएंगे क्वेश्चन में कुछ तो लोचा है। अब उस लोचे को खत्म करने के लिए क्या करेंगे, जल्दी बताओ। जब भी किसी क्वेश्चन में x की जगह जब हम वन रखेंगे तो क्या आंसर आएगा? प्लीज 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 अब क्वेश्चन पे फोकस कीजिए। जीरो बाई जीरो यस और नो। अब बात आती है सर जीरो बाई जीरो आ रहा है, अब वेट, टेंशन कौन दे रहा है यहाँ पे? टेंशन, टेंशन कौन दे रहा है? अगर ये वाला क्वेश्चन समझ नहीं आया तो गारंटी ले रहा हूँ अगला वाला तो बिल्कुल भी नहीं आ पाएगा जो मैं यहाँ कर रहा हूँ। और दोनों क्वेश्चन में सेम ही वैल्यूज लिए हैं। Let y tends to x plus one, मैंने ना y मान लिया इसको, तो क्वेश्चन क्या हो गया नोटिस करो जरा। क्वेश्चन हो गया लिमिट यहाँ पे y की पावर टेन हो जाएगा, ये टू की पावर टेन तो पहले से था, इस वाले x को क्या लिख सकता हूं इस यहां से कन्वर्ट करके, x की वैल्यू जब मैं यहां से खाली करूंगा तो क्या आएगी x की वैल्यू, y minus one ना, यस और नो जल्दी बोलो। तो यानी कि जहां जहां x होगा मैं वहां पे क्या लिख सकता हूं, जल्दी बोलो, जहां जहां x होगा वहां पे क्या लिख सकता हूं, y minus one, और ये वाला वन पहले से था, ये रहा, ये वाला वन पहले से था, ठीक है डन। अब वेट, अगर मैं आपसे कहता हूं अगर x tends to one है, तो अगर x की वैल्यू वन है तो y की वैल्यू क्या आएगी, जल्दी बताओ। यानी कि जहां जहां x होगा वहां वहां वन रखोगे तो y की वैल्यू क्या रहेगी, टू, यानी लिमिट y tends to to हो जाएगी, यानी limit y tends to two y की power ten minus two की power ten upon y minus two, question के अकॉर्डिंग टेन, टू की पावर क्या हो जाएगा नाइन, आंसर आ गया पांच हजार एक सौ बीस। आया समझ? जल्दी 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 प्लीज प्लीज प्लीज। अब वेट, तो इसका फैक्टराइजेशन से कोई मतलब नहीं है, अभी ऐसे तरीके से समझो, इस तरीके के क्वेश्चन हम प्रॉपर्टी चेंज करना सीख रहे हैं। Let y tends to x plus one लिया, अगर x की वैल्यू जीरो है तो y tends to यहाँ पे क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, यानी लिमिट जहां x tends to zero था वहां y tends to one हो जाएगा। यहाँ पे y की पावर सिक्स, y की पावर टू माइनस वन, और अभी हमने सीखा ही था कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को किससे डिवाइड कर देंगे इस बार, बोलो जल्दी से, y minus one से, यस और नो।
जैसे ही मैंने डिवाइड किया तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, सिक्स वन की पावर फाइव टू वन की पावर वन, तो आंसर आ गया थ्री। इसका आंसर आया है थ्री। आया आया आया, क्लियर है? बोलो हाँ, जल्दी बोलो ना हाँ। नेक्स्ट, अब बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन है, प्लीज सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें, ठीक है, जल्दी से प्लीज सभी बड़े भाई और सभी बड़ी बड़ी बहनें ध्यान दें। इसका आंसर फटाफट बताओ क्या आएगा। अब ये लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का, बिल्कुल ये बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का, सबसे बेहतरीन क्वेश्चनों में से एक। एक नंबर के लिए एमसीक्यू में आने के चांसेस ज्यादा रहेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। <laughs> गलती से मेरा नंबर था। चलिए इधर, हाँ तो बोलो क्या आएगा, बोलो बोलो बोलो। चलिए तो मेरी बारी, रेडी? बोलो हाँ। देखो limit x tends to two x to the power n minus to the power n x minus two is equal to eighty, yes और नो? बोलो हाँ। अब वेट, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एन टू की पावर एन माइनस वन। अरे वाह, शुभम ने सबसे पहले आंसर दिया इस वाले का, बहुत अच्छे बेटा जी। अब मैं जब इसको फैक्टराइज करूंगा तो इसके कितने टुकड़े कर सकता हूँ, five into two into two into two into two लिख सकता हूँ, बोलो हाँ, यस। एन टू की power n minus one, five two की पावर फोर हो जाएगा। और जब मैं कंपैरिजन करूंगा दोनों तरफ से तो एन की वैल्यू फाइव आएगी। अगर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से कंपैरिजन करते हो तो भी एन की वैल्यू फाइव, और डिनोमिनेटर मतलब पावर से भी कंपैरिजन करते हो तो भी एन की वैल्यू फाइव आएगी। आया आया आया, जल्दी बोलो हाँ आया। उम्मीद करता हूँ आपको सारे कॉन्सेप्ट्स आज के बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है बेटा जी। अगली क्लास में मैं ये सारे फॉर्मूले जो अब आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड और इन्फिनिटी वाले क्वेश्चनों से रिलेटेड बहुत सारी छोटी-छोटी ऐसी बातें कराऊंगा जिससे आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। और मैं नेक्स्ट क्लास में लिमिट का पूरा कॉन्सेप्ट उधेड़ मारूंगा। उसके बाद नेक्स्ट क्लास में Continuity का कॉन्सेप्ट होगा, यानी कि सैटरडे में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट क्लास होगी। उम्मीद करता हूँ आपको सारी बातें मेरी समझ आ गई होंगी। ओके, टेक केयर बेटा जी, बाय बाय, राधे राधे, जय हिंद, लव यू ऑल। अपना सभी ध्यान रखिएगा, bye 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 bye. किसी के मन की कोई बात जो कोई कहना चाहता हो जल्दी से बोलो।